कि हमारे आधार नीश बंते हमारे पहचान नीश जब हमारे यह सब कुछ बन्या है क्यूं बनाया जब हम गाहर कानु जगा परे रहे तो क्यू Qianगा नीश्क कान पास कोई खाना में कोई खाना हमय यह कोई पढूसी है। जितने उसके गरीब है वो इनसान वो भी एक टाइम दे जाता हूँ हमें खाना रात में दे जाता हूँ हम बच्चे को देखो पानी पिला रहा है बच्चे का पास भी दूद नहीं है पानी ही पिला रही हूँ मैं उसको भी चालिस हमें रहते हैं वहां बुड़ाप आगे उसी जगह का आज बुड़ा पर मेरा अपका दिले दो आज बेशे लिए हमारी कलोरी और जहां रहते हैं हमारा कानु चले का जब नेता लोग आएंगे वही थे रहा जाए वहां घुषने निदेंगे उने अपने कलोरी ने यह बीजेपि और नेता के लोगों का आना मना और आओगे तो पिटाई के लिए हम जिम्मेदार नहीं है जिनसे उनका घर चीन लिया गया जिन्होंने अपनी मेहनत के कमाई से उनके घर बनाए थे अपनी जुग्यां बनाई थे ये सब असल में शुरुआज जो होती है जुग्यों के बनने की और टूटने की असल में शुरू होती है इंडसलाइशन से इंडसलाइशन हुआ तो यह यहर की का मालिकाना हक कभी नहीं आ पाता है और मजबूरन उन लोगों को जुगियों में रहने के लिए मजबूर होना पड़ता है और वही लोग जिनके लिए उन्होंने यह शेहर बनाया था वो लोग इन्हें illegal कहने लग जाते हैं गुसपैठिये कहने लग जाते हैं मैं कुछ तस्वीरे दिखाना चाहता हूँ आपको ये लोग देखिए लोग अपने बच्चों तक को लेके आए हैं और ये वो लोग हैं जिनोंने आज एक हरजाना चुकाया है हरजाना उस चीज का जो इनोंने रहीसो के लिए जो शहर बना के दिया वही रहीस आज इन्हें इल्लीगल बता रही है वही सरकार जो इन्होंने खुद अपने वोट से चुनी वो इन्हें इल्लीगल बता रही है इनके घरों को इल्लीगल बता रही है इनके पोस्टर्स को आप पढ़ सकते हैं जो जो बातें इनके पोस्टर्स पर लिखी है वो सभी सच हैं और यहाए हैं दिल्ली के बाबरपुर इलाके से जहाँ पर दिल्ली सरकार के मेही मंत्री गोपाल राय विधायक चुनक्याय है परियावरण मंत्री हैं गोपाल राय और यह जंता कलोनी में रहते हैं बाबरपुर की और यहाँ पर जो सभी लोग है वो वो लोग हैं जो इस दिल्ली को चलाते हैं अगर यह वर्ग दिल्ली में ना हो तो इस दिल्ली की हालत किसी किसी खंडर से कम नहीं होगी जिस दिल्ली को हम समझते हैं कि ये ग्लोबल सिटी बनने वाला ये वैश्विक्स तरका शहर बनेगा न्यू यॉयॉक से कंपेर करते हैं दिल्ली को लेकिन वो दिल्ली कुछ भी नहीं है अगर ये लोग ना हो और इनी के लोग इनी के घर आज छीन लिए गए हैं एंसीडी ने बिना किसी नोटिस के बिना किसी प्रायर नोटिस के वो इनके घर उजाड दिये हैं यहां पर मौझूद हैं काफी सारे लोग हैं उनसे अभी हम बात करेंगे क्या हैं कि मनमेश्वाद अट जी कहां से आए हैं और जंतकलोनी से पीली मीटी बावरपुर महीं इजना कि अगर हम गैर कानूनी जगा पर रहते तो वहार पासिपोर्ट नए बंथे बच्चोपं हुमारे अधार नहीं बंते हमारे पहचान नहीं बंते अब जब हमारे सब कुछ बन यह हैं जब हम गलत जागा पर रहा हैं तो प्र उनको जागे पुझिए पर अगर हम गलत जगह पर रहे तो और हमें कोई सूजना नहीं दी और मैं बीमार थी होस्पिटल से अर्वन से आई थी मैं और बच्चे ने किसी ने आके बताया घर में कोई नहीं था मेरे छोटे बच्चे थे बड़ा लड़का भी मेरा काम पर गया वा था और वहां बच्चा कितना कितना टाइम हो गया आठ तारीक की बात है जुमेरात का दिन अच्छा वहां से जब हमें बच्चे ने बताया में बाहर निकली लेडिस पुलिस पकड़कर और रहा दो तीन जनी थी उन्होंने हाथ पकड़के गया मेरा बच्चे हैं वहां अंदर बच्चों को मेल आ लाइंगी न मेरे बच्चों को ठाने दो गाले लंट अंदर कितने साल का थी बाड़का और फोटू भी बदाबा्ता उसको मांोट भागया उसCats लगी भी उसको लेकर नहीं आई में दोनों पेरों में चोट मारी गई है बते हैं मोटा सा है पुलिस वाले थे लेडिस पुलिस दो दो जोनों ने मुझे पकड़ लखा था धक देख और मेरे तो वैसे भी तबियत खराब बहुत जादा थी और अब में में लेकर नहीं आई अपने पर उपड़ा दिखाती हो एस्पिटल के कागज हो जो उस दिन में आई थी हो इस्पिटल से अब यह लगाओ कि यह मुझे थोड़ा सा वक्त दें तो मेरे बच्चों को समेटने दो जो मेरा समान है मेरे लड़के की साधी थी उसका भी समान में ने इखटा कर रखा और मेरा कुछ भी समान नहीं मेरा सिलंडर भी मैंने कल निकला और में नहीं पड़ी हो मैं बीमार इंसान केसे निकालू में बीमार केसे निकालू में समान में निकल बारिया अब धीरे धीरे कपड़े लगते जैसे कैसे भी हम आए बानी नहीं है पीने के लिए किसी कोई सी च बीच आप सपाइए उसमें ही बाइवेते हैं वह काम पर भी नहीं थे लड़का लड़का भी किसी के दोरे लगावाई है जोड़के अब हक्तिे साल से रहे रहें हूं आप लोगों नेन मद्याद करी ती फिर हमारी जूगी थोड़ दी, अलना कुछ निकाला आमारा बरतन मरतों कुछ भी निया, सारा दवा पड़ा हुआ है, और एक चोड़ा था नमासा है, वो भी सोरा था बच्चा, उसके भी चोड़ा है, इस बच्चे के भी बताओ, उस सब्सक्राइब पर जब सब्सक्राइब तो जैदा मला हग की लड़े लड़े उनको जिफसी में डाल के लिए जो पोल ले हमारी तरफ से यूख और के के कैया हम चें कि अब निमरे ये तुम अब मरोगे गर्मियों में ऐसी अमने कर शारा समानी ओडाक, इस ऑब है कर गए कॉय बात हिसाइँ, यूणत ने नीमरे थैज हूं, आप जो तारीक से अभी ठेसाओ किसी ने भी पानी तक नहीं मिल्या गर्वी में ऐसी पढ़े चोड़े में रोड़ पैसी पढ़े चोड़े में बच्चे कुछी सब ऐसी पढ़े बारिश आगे थी तिरपाल ओड़ के बच्चों को लेगा उसी के अंदर बेटे वे तिरपाल इसमें बैठे रहें और कुछ था नहीं तो और इस तरीक से बेठे रहें हम बच्चों को चोटे-चोटे को लेकर निकरी जैसे बातरूम की लेटिंगे आठ कितने दिन हो आठ तारीक को तोड़े गए यह आठ तारीक से अभी तक नहीं किसी चीज का भी सुविधा नहीं सरकार की तरफ से कि हां गरीब हो के लिए जैस लगें की लिए और इनके लिए कोई मद नगम नगा हिंटम हमारी अजोत करती तो उन्होंना माई लिए मदह करने के लिए एक-दो दिन खाना दियाए फलराय फान निया किसी कुछ खाना हमें नहीं नहीं हमने खाया हमें कोई काना कम जितनी उसको गरिब है वो इंसान वो भी एक टाइम दे जाता हूं हमें खाना हुए सुरात में दे जाता है वह बच्चे को दोड़ नहीं है पानी पिला रही हुं हूं को झानल को पैस वह जया मुलय हैं रहिए खाना हम यह हमएंया अरफास नहीं पोचा खाना लेकिन हम ऊसी को भी शुकराना हैं में तिन बच्च अपने बच्चे कर देंगे हम हम जब नहीं के पार रही हैं और दूर से बाग 때도 स Catholic Store कि अभीока मतलब यहां हमने से कहा जाएंगे कर ना बनाया क्यों बनाय रहे कियो बनाया है कि यह बनाए छो जाएंगे हम एक अगभार rh помощ कुछ निल्मार परकारी कागेज बन जाएंगे हमारे नहीं बनेंगे ना तो क्यों बनाएं तो क्यों बनाएं और पड़ाई लिखाई के लिए अब बीच में छोड़ दिया हमें कि बच्चे पड़ी स्कूल जाते अब कि इतने दिन से स्कूल नहीं जा रहे हैं हमारा कोई नितजा हम दो भेनें हैं और मेरा कलाएं पाक मुझे ढाने दो और मेरे बच्चे पड़ाने दो और चलो समान भी नीट हापाऊगी तो बोले चल हट यहां से मेला रही हैं तेरे बच्चों को बिनके सर मिरे कलाएंगे तो लाने दो लेड़ी इस पुलिस थी मेरे दोना हाथ पकड़कर मुझे नीचे ही गिराएगा लेकिन बच्चे को में लेकर आई मेरे कलाएं पाक दोनो पूछा जाए आप ओटो वालों के साहत में खाना खारे हैं कम सकम यहां के जुग्या वालों के ओरतों को कम सकम देखे दिला साही दे जाए खाली आप तो खाना खारों हें हम खाना खाक खाना कारे हैं हम मजदूरादमें आपने कि भालों की साथ में उaneल तुल ठीक बात करते हैं तो अफोटो खीचवाने के लिए ने फाने और दंड लेकिन कभी आए अपने ग्रहराज्य में आए और पूछें इन लोगों से कि जहां के विधायक दिल्ली सरकार में मंत्री हैं उन लोगों के साथ क्या हो रहा है उन लोग के उनके घर उजाड़ दिये गए हैं इस बच्ची की शादी हो गई क्यों उसके पिताजी के बाद उसको जब सकते हैं कि जल्दी सड़्डियां आती नहीं और क्या हाल है स्वक्त दिल्ली का और उससे बी बत्तर हालाद में किस तरीके साथ सितंबर को दोपैर 11 बजे के बीच लगबग वहां पर एक-एक M.C.D. के लोग आते हैं पुलिस के साथ 40-50 पुलिस वाले आते हैं और वहां पर पूरे मीट मार्केट तोड़ दी जाती है जहां पर रेडी खौमचा लगा करके लोग नीचे बैठ करके यह सब चीजए बेचते ते यह तो गलत किया गया वहां पर भी और किसी शुचना के सब चीजए की गई न थो हम लोग को कि यह Join दोबार दोबार हम लोगों को बढ़ाया जाए दोबारा बावरपूर के आठ तारिक की है कस्तूरों नगर में कुछ ऐसा ही चल रहा है वो भी शायद जो है वो नहीं बचा पाएंगे वहां कर लोग सर आप कहां से मैं भी सावाट डेरी से हूँ वहां पर इन्होंने बताया ही कि क्या सिति हुई बगेर किसी सूचना के पहुंच जा रहे हैं और तुरंट से तोर फोर सुरू हो जा रहा है जबकि पहले अतीत में दोनों ही पाटियों ने भाजपा और आम आदमी पाटी दोनों नहीं यह वादा किया था जुगी सम्मान यात्रा भी निकाली गई थी लेकिन आज उस जरजर हालत में लोग रहने के लिए है इसके इतर भी हम लोगोंने वहां कि लोकल विधायक है वहना विधांसबास है हम लोगे जाब अगवान कॉरा को आपka 500 लेकिन कोई सुनवाई नीती वहां पे और लोगों के दबाव से ही और महां पर लागातर परदर्शन करने के पहले पर तोर सा आगे बढ़ा करके ज अपना रेडिव खॉमचा लगा करके काम कर रहे थे मीट बेच रहे थे वहाँ पर उस तरीके से चीज़ है क्यूंकि आप इस सब चीज़ को थोड़ा समझ रही है तो एक सवाल ये भी है कि जहां भी इस तरीके demolition देखने को मिलते हैं वो या तो यह तो यह तो इसमें कोई और पैर्टर आपको दिखाए देता है कि इनी को टार्गेट करके क्या यह सारी ड्राइव होते हैं आनि देखिए यह तो है भाजपाज जिस तरीके से काम कर रही है अलग संकों को टार्गेट करने का उसी तरीके से अम आदमी पार्टी का भी वही है वही चरीतर है अलग से कुछ नहीं है इनकी पीछे सबकी चुनावी जो गाठ हैं की पूरी लाल है नीती हैं इनकी सेम है चाहे हम लोग आंगनवाडी के संगर्ष में देख लें आंगनवाडी की ओरते किस तरीके सा लड़ती रही संगर्ष करती रही और फिर इन दोनों सरकारों की साथ गाठ से कोई मतलब हल देने के लिए राजी नहीं हुए एसमा लगाना पड़ा है मतलब एंड में उनके ओपर यहां पे भी एक यह सेनेरियो तो तहां वहां पे भी शाबा डेरी में जो तोड़ी गई है चालिस के लबग जो रेडी खॉम्चा लगाने वाले लोग ते वहां पे भी यही चीज थी कि गरीब मुसलमान लोग है ऐसी तो थोड़ा ज्यादा विश्वास रखती है जनता की उन्हें दो बार जो है दिल्ली की सरकार स्वांपी है और थोड़ा बहतर समझा जाता है लेकिन फिर भी आप यह सारी यह बात कह रही है तो क्या आमांदी पार्टी जनता को समझाने में ज्यादा कामयाब हो गई है या टाइव के से केजरिवाल साहा भी पूरा दाहपदा कर सकते हुम्हें होग यहां पर स्कूल मोडल पर बात पूरा कर रहे तो आप चलिए ऐसे घरीभ बस्तियों के हि खार पास पास के यह स्कूल में आप चे है बच्छों के शिनारे का आपको पता चलिएगा पास के बशने हुए हैं पता चलियागा इसके इतर भी 700 लिटर मुफ्त पानी देने का वादा किया था के जरिवाल सरकार में अपने केंपेंड में 700 लिटर मुफ्त पानी नहीं मिलता है टेंकर के लिए लोग आज भी मरते हैं हार मजदूर इलाकी की बात करें इसके इतर ही साफ सफाई को लेकर के जिस तरीके से दिल्ली चमका दी जाएगी सब चीजा कर दी जाएंगी वह कुछ नहीं होता है जहां जुग्ग गए टिपूरी मार्केट्टuw उड़ी एक नरेला की बात और इसे यह पूरा अमभाना की बात और शाबार्डे कर सकते हैं क्यों राशन कार्ड कुछ एक लिमिट की है दिल्ली सरकार ने उसके बाद क्यों राशन कार्ड अपलाई नहीं है तो यह सारी चीज है सारे ऐसी बाते हैं जो केजरिवाल सहाब बहुत बड़ी-बड़ी बाते करके दुहाई देदे करके पूरा विज्यापन कोई भी कोई भी राजनीतिक पार्टी पाकसाफ नहीं होती है लेकिन पैटन हरौटी का सैम हो जाये तो जंता चुने किसको ये सवाल आ जाता है हमारे पास है तो आंटी जी किया कोई डिफरेंस दिखाई देता है किसी और सरकार में आपको कि हर कोई आपका गढ़तोड़न तो घर सब तोड़ दिया बेटा घर तो आम पाल्टी ने चुड़वा दिया गुपाल राय के भाई न योगिंदन न चुड़वा दिया अस्पदाल भट्टो की बनाई है 15 साल के एगरिमेंट के लिए उसकी वज़े से हमारे मकान तोड़ दिये गए हमें मकान तोड़ दिये यह कितने साल से रह रहे थे हम चालिस साल हो गए हमें रहते हैं वहां बुड़ा पागया उसी जगा आज बुड़ा पर महराब कर दिने दो आज बेर से लिकार दिया जिने की समाने बढ़ी दिए मैं मैं इस वक्त कोई सवाल पूछ नहीं सकता हूं या अगर मैंने सवाल पूछा भी तो बिलाशक मैं इंसेंसिटिव कहलाओंगा और ये मैं खुद को भी इस चीज़ पर कन्वेंस नहीं कर सकता कि मैं इस सिचुएशन में और कोई सवाल करूँ आप यह सब समझ सकते हैं कि क्यों हमेशा टार्गेट करके एक कमजोर तबके को घरीब तबके को टार्गेट किया जाता है और उनके घर तोड़े जाते हैं और असल में इस देश में इस गरीबी की एक जाती है और वो जाती आप सभी जानते हैं कि S.C.S.T.O.V.C. मानौरिटी ये सभी गरीब हैं यहाँ पर लोग वापस आए हैं ग्यापन देकर और इनसे पूछ लेते हैं कि क्या जानकारी दी है इनको जो चार लोग बाहर अंदर गए थे जो चार लोग अंदर गए थे वो लोग अभी हमारे बीच आ गए हैं और हम उनसे जानते हैं कि उन्होंने क्या बात की वहाँ पर एक बात सुन लीजे इदर हम लोग यहां पर बात कर रहे हैं न से जानते हैं कि यहां पर इन लोगों ने बात की वहां पर क्या तो पहली बात है सच है मुश्कल से 20 कदम होगा जहां यहां पर इसकादम पहले है इस पहुंचने तो इनको डर रहे हैं तो वहां तक भी नीजाने देरें हमारे नहीं तो पहली बात है यहां पर दिल्ली के लोग सड़क पर बदहाल है उन्हों नों खुद बताए तो चुनाओं परचार पर गई है तो ऐसा तो सीम बिलकुल नकार आए कि उनकी राज्य की जनता सड़कों बैठी है बुखाल है और वो चुनाओं पर चार पर निकले हुए कि चुनाओं पर चार पर गई और यहीं बैठे होगर में यह तो उन्हें पर चाहर करें और वहां तक रुपर्ट जानी चाहिए कि यह कि काबिल नहीं है पहले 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 पूरी बात रखने दा हूं मैं पहले पूरी बात रखने दो अंदर जाने के बाद वहां पर हमें बुलाया गया उन्हों बैठीए बाथ उसके बाद लेकिन जब हमारे लेटर पड़ते हैं अच्छा जनता कलोनी बावर पुर्चाइब अच्छा-च्छा जुगी वाला मामला आए अच्छा-च्छा अरे नहीं मिल सकते चुनाओं पर चार कर रहे हैं उसके बाद हमने कहा कि उनके जिम्मेदार उनके आप जानिये उनके चार अधिकारी होते जो उनके साथ बैठके मिटिंग करते हैं रोज ऊएशड़ी होते हैं ôngि उफिशोष ल्टी वहोते हैं जिनसे बीशोते हम लोगशल होते हैं हैं dipped क्रूटि वह लुटि होरे सासे चाहिए दॉ भुआ कोई उफिशो नहीं है तब सोचर क्या अप्राइब जिनको टूटि लगकिए उन्ने फिल गया यह बात है कि यह बस नाम के आम आदमी पार्टी हिक की सरकार है कि आम आदमी की सरकार है यह असल में खास आदमियों की सरकार है यहां से अगर अभी कारों में लोग जाएंगे बैठके तो उनको नहीं रोखा जाएगा अब उतरेंगे सूट बूट वाले लोग होंगे उन्हें अंदर बड़ा चौफिस मना रखा उसमें बैठाया जाता है उनको कोल्डिंग पिलाई जाती है उनसे सीम साव के बात करते है उनसे बात करते है पैसे वालों से खासाथ पंजाब में चुनावतें तो चार व्यपारियों से मीटिंग की क्या वहां के मसदोरों से कोई मीटिंग नहीं नहीं करते होंن कि यहां पर हम स्ईयम साब गए यहां पे हमें मिलने से मना कर दिया कि बाबर पूर जनता के लोनी से नहीं मिलने जाए समय नहीं है टाइम नहीं है नहीं मिले हमने उन्होंने का बस हम पर एप्लिकेशन दे दी है एप्लिकेशन हम से को दिखा देंगे लेकिन हमने का जिम्मेदार आतमी से बात करने तो नहीं भी समझने दिया है कि यह हम लोगों से वोट लेके हमें धोका देने का काम कर रहे हैं वो साफ साफ दिख रहा है जैसे मोधी सरकार मजदूर विरोधी है ऐसे केजरिवाल सरकार भी मजदूर विरोधी है यह नाम क्या आमादी पार्टी है असल में यह खास आदमी पार्टी है खास लोगों की सेवा करते हैं, खास लोगों का काम करते हैं, तोपी लगा के हमें बेवकू बनाते हैं, अब बस एक हुआ ये है, कि एक हमारी जो एप्लिकेशन है, वो मुख्यमंत्री आवास के लिए उनको दे दी गई है, वहाँ पे रिसीव हो गई है, एक डाइरी नमबर इन्हों सब्सक्राइब करेंगे, उसके बाद हम आपको फोन करके बताएंगे कि वो क्या कहते हैं, इसके जवाब में सब्सक्राइब करेंगे, एक से दो दिन में अगर कोई जवाब नहीं आता, एक समझ लिए जाएंगे, आके अपनी खोल ली जाएंगे, कि यह सरकार धोके बाजों की सरकार है, दूसरी बात है, हम अपनी लड़ाई तो कानून से और भी जाली रखेंगे, लेकिन यहां इनका कानून चलता है, इनका कानून और पुलिस फोज है, हमारी कलोनी और जहां रह सब्सक्राइब लिए जाते हैं और हमें यहां से बगाया जाता है हमारे सामान दबाके हमारे सब पूरी गिरस्ती दबाके हमारा सब घर तोड़के और हमें जो है बर शहिती है अपने विदायकों पर जो अज साथ आट दिन के अंदर पांच मिन नट का समय नहीं अपने आस-पास के लोगों से पूछने के लिए हमारे दफ्तरों से हमारे घरों की दूरी दस मिनट कि ये दस मिनट की दूरी पर नहीं आ सकते तो क्या करेगी दिल्ली सरकार क्या करेगा सब एक हैं सब मिलावा अब और इन सबी लोगों के चहरे लेखिए और इन लोग इस अदर सारा समान दब गया है वो कर क्या सकते हैं इस वक्त, सिवाए और सिवाए अपनी आवाज उठाने के यहां से सो मीटर भी नहीं है, मुख्यमंतरी का दफ्तर, लेकिन मुख्यमंतरी इन से मिल नहीं सकते हैं, क्यूंकि वो एक और राज्य में सरकार बनाने में लगे हैं, आये थे ये वादा लेकर कि हम आम लोगों के मुद्दों की बात करेंगे, शिक्षा, स्वास्थ, घर, बिजली, पानी, इन सब की बात करेंगे, लेकिन मेरा सवाल इन से ये है, कि जिन लोगों का घर छीन लिया गया, उनको आप स्वास्थ, पानी, बिजली, शिक्षा, आखि मेरी बातों से सहमत हों असहमत हों जो भी हों हमें कॉमेंट सेक्षन में जरूर बताएं कैमरे के पीछे मेरे साथ ही आशीश के साथ नेशनल दस्तक के लिए धारंगी रिपॉर्ट धन्यवार